नमस्कार फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। स्वागत है आपका हमारे चैनल Dev spoken classes में। और जैसा कि आप जानते हैं कि रात के नौ बज चुके हैं और टाइम हो गया है हमारे सेशन का। आज अपना SESSION 42 हम रिकॉर्ड करने जा रहे हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि अ, समय हो गया है और आज हम लोगों को chapter को कंटिन्यू करना है WISH को। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि हम लोग स्टोरी के ऊपर बात भी करेंगे, लेकिन आज थोड़ा समय की शॉर्टेज है और इसलिए आज मैं स्टोरी के ऊपर बात नहीं करूँगा। हम लोग कल की वीडियो में स्टोरी के ऊपर बात करेंगे, स्टोरी बनवाएँगे, ताकि जिसमें आप लोगों को जो chapter हम लोग आज कंप्लीट करेंगे उसको भी हम लोग कल की स्टोरी में यूज़ कर पाएँगे। क्लियर है दोस्तों? अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना मत भूलिएगा। अगर सब्सक्राइब कर लिया है तो वेरी गुड, नहीं किया है तो सब्सक्राइब का ऑप्शन नीचे दिख रहा होगा, आपको सब्सक्राइब कर लीजिए अगर फर्स्ट टाइम हमारी वीडियो आप देख रहे हैं। क्लियर है? अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो हमारी जो लास्ट वीडियो हम लोग 41 वीडियोस अब तक अपलोड कर चुके हैं, उसमें जितना लास्ट हमारा कोर्स है, प्रीवियस कोर्स, बेसिक कोर्स, हमने उसके ऊपर बात करी है। उन वीडियोज़ को आ, देखना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोज़ के ऑप्शन पर जा करके हमारे सभी वीडियोज़ को देखिए ताकि आपको आज की वीडियो बेहतर तरीके से समझ में आए। क्लियर हो गया? आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं हम लोग इच्छा WISH की बात कर रहे हैं। इच्छा को बोलते हैं WISH, और WISH को शो करने के लिए एक्शन आता है, वो है वांट। ठीक है ना? यहाँ पर हम बात करते हैं आपसे कोई भी चीज़ अगर आपको चाहिए, जैसे मुझे आपको पानी, मुझे पानी चाहिए, इच्छा के लिए आता है वांट, वो एक एक्शन है जो WISH को शो करता है। मुझे पानी चाहिए, आई वांट वाटर। मुझे मोबाइल चाहिए, आई वांट मोबाइल। मुझे पेन चाहिए, आई वांट पेन। मुझे टाइम चाहिए, आई वांट टाइम। मुझे नॉलेज चाहिए, आई वांट नॉलेज। मुझे पैसा चाहिए, आई वांट मनी। मुझे जॉब चाहिए, आई वांट जॉब। क्लियर हो गया? मुझे, मुझे, मैं चाहता हूँ, मुझे चाहिए, काम जिंदगी में शामिल है, मैं ये चीज़ चाहता हूँ, काम जिंदगी में शामिल है। क्लियर है? तो अब इसको अगर छुपा दें तो क्या बनता है? आई एक्शन, यानी कि आई वांट, काम जिंदगी में शामिल है। फॉर्मूला आ गया आई एक्शन का। मैं चाहता हूँ आई वांट, आप चाहते हैं you want. जब बात आएगी ही और शी की, जब काम जिंदगी में शामिल एक्शन में कौन सी फॉर्म आती है? एस या ई एस। तो वांट का क्या हो जाएगा? वांट्स। ये आपने बेसिक पूरी पढ़ी, उसमें क्लियर है आप लोगों को। तो ही वांट्स, शी वांट्स। मुझे पेन चाहिए, आई वांट पेन। आपको पेन चाहिए, you want pen. कोई मेल है उसको चाहिए, ही वांट्स पेन। फीमेल है तो शी वांट्स पेन। मुझे जॉब चाहिए, आई वांट जॉब। आपको जॉब चाहिए, you want job. कोई मेल है तो ही वांट्स जॉब, फीमेल है तो शी वांट्स जॉब। मुझे नॉलेज चाहिए, आई वांट नॉलेज। आपको चाहिए, you want knowledge. कोई मेल है उसको चाहिए तो ही वांट्स, पापा है भैया कोई भी है, ही वांट्स नॉलेज, और फीमेल है तो शी वांट्स नॉलेज। मुझे एक्सपीरियंस चाहिए, आई वांट एक्सपीरियंस। आपको चाहिए, you want experience. कोई मेल है तो ही वांट्स एक्सपीरियंस, फीमेल है तो शी वांट्स एक्सपीरियंस। क्लियर हो गया? ये तो कल आप पढ़ चुके हैं। अब हम बात करते हैं क्वेश्चंस की। ये तो आपके आंसर्स हो गए। अब हम बात करते हैं क्वेश्चंस की। ध्यान दीजिएगा, आंसर्स में <coughs> डूअर पहले आता है, उसके बाद टाइम वर्ड, फिर एक्शन आता है। लेकिन काम शामिल में टाइम वर्ड नहीं होता है, तो हम किसके पास जाते हैं? अपने भाई के पास। मेरा भाई कौन है? डू। आप जानते हैं जब काम जिंदगी में शामिल टाइम वर्ड कौन से आते हैं? डू और डज, आपको मालूम है। तो काम शामिल है तो टाइम वर्ड कौन सा आएगा? डू।
पहले टाइम वर्ड आता है, फिर क्वेश्चन में, फिर डुअर आता है, फिर एक्शन आता है। क्वेश्चन किससे पूछेंगे? सामने वाले से, यू से, तो डू यू, और यहाँ पे एक्शन क्या है? वांट, और डैश, जो भी चीज़ चाहिए उसका नाम लग जाएगा। डू यू वांट डैश, क्या आपको ये चीज़ चाहिए? अगर चाहिए तो आई वांट डैश, और अगर नहीं चाहिए तो मना करने के लिए क्या आता है? नॉट। और नॉट का नियम क्या कहाँ आता है, कब आता है वो? टाइम वर्ड के बाद। I do not want dash, मतलब मुझे ये चीज़ नहीं चाहिए। अब आइए बात करते हैं। सपोज कर लीजिए घर में कोई आपके गेस्ट आया, आपने उससे पूछा कि क्या आपको पानी चाहिए, तो कैसे पूछेंगे? डू यू वांट टी? अगर उसे चाहिए तो क्या बोलेगा? आई वांट टी, और नहीं चाहिए तो आ, पानी पूछा, माफ़ी चाहूँगा, क्या आपको पानी चाहिए? डू यू वांट वाटर? अगर चाहिए तो आई वांट वाटर, नहीं चाहिए I do not want water. आप उसे पूछें क्या आपको चाय चाहिए? डू यू वांट टी? अगर चाहिए तो आई वांट टी, नहीं चाहिए I do not want tea. Suppose कर लीजिए कि आप बैंक में थे और कोई व्यक्ति आपको बड़ा परेशान दिखा वो फॉर्म भरने के लिए, उसके पास पेन नहीं था, आपने उससे पूछा कि आपको पेन चाहिए, कैसे पूछेंगे? डू यू वांट पेन? अगर चाहिए तो बोल देगा आई वांट पेन, और नहीं चाहिए तो I do not want pen. क्या आपको नॉलेज चाहिए? डू यू वांट नॉलेज? अगर चाहिए आई वांट नॉलेज, नहीं चाहिए I do not want knowledge. क्या आपको एक्सपीरियंस चाहिए? डू यू वांट एक्सपीरियंस? अगर चाहिए तो आई वांट एक्सपीरियंस, नहीं चाहिए I do not want experience. Suppose कर लो कि आपका दोस्त कोई आपके पास आया, वो बोला कि मुझे किसी काम से मार्केट जाना है, मेरे पास बाइक नहीं है। आपने पूछा क्या तुमको बाइक चाहिए? डू यू वांट बाइक? अगर चाहिए तो आई वांट बाइक, नहीं चाहिए I do not want bike. Clear हो गया? क्या आपको मोबाइल चाहिए? डू यू वांट मोबाइल? अगर चाहिए तो आई वांट मोबाइल, नहीं चाहिए I do not want mobile. ठीक है, आपका भाई आया, आप वीडियो गेम खेल रहे थे, उसने बोला कि मुझे खेलना है, तो आपने पूछा क्या तुमको वीडियो गेम चाहिए? Do you want video game? चाहिए तो आई वांट वीडियो गेम, नहीं चाहिए I do not want video game. Clear हो गया? तो क्या आपको चाहिए? डू यू वांट डैश? अगर चाहिए तो आई वांट डैश, नहीं चाहिए I do not want dash. ये आपका हो गया आई और यू का। जब हम बात करेंगे ही और शी की फ्रेंड्स, तो टाइम वर्ड कौन सा आएगा? डज। ये आपको मालूम ही है, ठीक है, टाइम वर्ड डज आता है, ठीक है ना। वही याद करिए, एक्शन में एस ई एस फॉर्म आती है। जब मैं भाई के पास गया, उसने मना कर दिया कि अब की मैं नहीं आऊँगा, उसने ही एस ई एस फॉर्म लिया और क्या बन गया? डज। और डज का डज क्या है? डू की ई एस फॉर्म है, और सेंटेंस में E S form, I N G form, second third form दो बार नहीं आ सकती हैं। तो वही है, आंसर में तो वांट्स आएगा, लेकिन क्वेश्चन में पहले टाइम वर्ड आएगा, फिर डूअर कौन है? ही या शी, उन लोग की बात चल रही है। और जब डज एक बार आ चुका है तो दोबारा एक्शन में एस ई एस फॉर्म नहीं आएगी। तो डज ही वांट डैश, क्या इसको चाहिए? Does he want dash, answer में एस ई एस फॉर्म की वो पहचान है, काम शामिल ही शी की, तो ही वांट्स डैश। अगर नहीं चाहिए तो मना करने के लिए क्या आएगा? नॉट. और नॉट कहाँ पे आता है? टाइम वर्ड के बाद। और जब डज एक बार आ चुका दोबारा एस ई एस फॉर्म वांट में नहीं आएगी। ही डज नॉट वांट और she does not want. Clear हो गया? जैसे कि मुझे पूछना है, सपोज कर लीजिए आपके भाई के लिए कि क्या आपके भाई को मोबाइल चाहिए तो मैं कैसे पूछूँगा? डज योर ब्रदर या फिर ही बोल दूँगा डज ही वांट मोबाइल अब अगर चाहिए तो आप क्या आंसर दोगे? ही वांट्स मोबाइल और नहीं चाहिए तो he does not want mobile जब डज आ जाएगा, दोबारा सी एस फॉर्म एक्शन में नहीं आएगी। एक्शन क्या है? वांट जो किसको शो कर रहा है? WISH को। ठीक है, मुझे पूछना है आपसे आपकी बहन के लिए कि क्या आपकी बहन को जॉब चाहिए? मैं कैसे पूछूँगा? डज योर सिस्टर या डज she want job अब अगर उसको चाहिए तो आप बोल दोगे she wants job और नहीं चाहिए तो she does not want job clear है? मुझे पूछना है आपसे आपके पापा के लिए कि क्या आपके पापा को आ, पानी चाहिए तो कैसे पूछूँगा? Does your father want water या डज ही वांट वाटर अब अगर चाहिए तो आप बोल देंगे ही वांट्स वाटर और नहीं चाहिए तो he does not want water clear है? मुझे पूछना है आपसे आपकी मम्मी के लिए कि क्या उनको एक्सपीरियंस चाहिए या क्या उनको कोई भी चीज़ सपोज़ कर लीजिए कि क्या उनको साड़ी चाहिए तो डज she want sari? अगर उनको चाहिए तो she wants sari और नहीं चाहिए तो she does not want sari, ठीक है? अगर मेल है तो ही फीमेल है तो शी और जब बात करेंगे ही और शी की तो टाइम वर्ड आएगा डस। सपोज़ कर लीजिए, मुझे पूछना है आपसे आपके फ्रेंड के लिए कि क्या आपके फ्रेंड को नॉलेज चाहिए? तो डज योर फ्रेंड या उसका नाम लगा सकते हैं, जो भी होगा या ही लगा सकते हैं। डज ही वांट नॉलेज अगर उसको चाहिए तो आप बोल देंगे ही वांट्स नॉलेज नहीं चाहिए तो he does not want knowledge clear हो गया? अब सपोज़ कर लीजिए कि मुझे पूछना है आपसे आपके भाई के लिए कि उसको किसी इंस्टीट्यूट में या कहीं एडमिशन चाहिए तो मैं कैसे पूछूँगा? डज ही वांट एडमिशन अगर चाहिए तो ही वांट्स एडमिशन और नहीं चाहिए तो he does not want admission clear हो गया? तो इस तरीके से हम लोग बात करेंगे ही और शी के लिए। ये आपको क्लियर पूरी बेसिक है। देखिए, अब ध्यान दीजिएगा, अगर अपनी बेसिक को आप पक्का कर लें तो पूरी की पूरी बेसिक यहाँ पर है, बस क्या जुड़ गया? वांट काहे के लिए जुड़ गया? इच्छा को शो करने के लिए। अभी ये वांट का पहला पार्ट है, अभी इसके दो पार्ट और बाकी हैं। अभी chapter कंप्लीट नहीं हुआ, इस chapter को कंप्लीट होने के मैं आपसे कहा था कि तीन से चार वीडियो लगेंगी इस chapter को कंप्लीट करने के लिए। क्लियर है? क्योंकि ये ऐसा chapter है जो स्पोकन में, चाहे वो कोई भाषा हो, उसमें बहुत ज़्यादा बोला जाता है। जो मैं आपसे कल बात करने वाला हूँ, कल तो मैं वीडियो बना स्टोरी बनाऊँगा, उसके साथ साथ जो अब इसका जो नेक्स्ट पार्ट है उसकी स्टार्टिंग कर दूँगा। आज आपने बोला कि मुझे पानी चाहिए, I want water. कल मैं आपसे बात करूँगा मैं पानी पीना चाहता हूँ। आज आपने बोला मुझे मोबाइल चाहिए, कल बात करूँगा कि मैं मोबाइल चलाना चाहता हूँ। आज आपने बोला कि मुझे नॉलेज चाहिए, कल आप जानेंगे कि मैं नॉलेज गेन करना चाहता हूँ। आज आपने बोला मुझे जॉब चाहिए, कल पढ़ेंगे कि मैं जॉब करना चाहता हूँ। दोनों में अंतर है, ठीक है। कल हम पढ़ेंगे वांट का सेकंड पार्ट, WISH का सेकंड पार्ट। बहुत इंटरेस्टिंग chapter होने वाला है। कल के आज तो वीडियो आप देख ही रहे हैं और देखी भी पूरी है, और जो वीडियोस देखिए पूरी देखिए, और जो आज फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहा है वो प्रीवियस जो वीडियो हमारी है 41 वीडियोस हम अपलोड कर चुके हैं, उन सारी वीडियोस को स्टार्टिंग से देखिए ताकि आप लोग को आज की वीडियो तभी समझ में आएगी जब पहले की वीडियो आप देखेंगे, क्योंकि ये पूरी बेसिक आप chapter में पढ़, पहले chapter में पढ़ चुके हैं और पूरी की पूरी बेसिक है, बस जुड़ क्या गया वांट काहे के लिए, WISH को शो करने के लिए। और ऐसे ही आने वाले सभी चैप्टर्स जो हैं वो सब बेसिक के ऊपर ही बेस्ड है। अगर बेसिक को आपने क्लियर कर लिया, तो टंग पे सेट कर लिया, तो चैप्टर्स में English बिल्कुल हलवा बन जाएगी आपके लिए, कुछ नहीं होगी। आप बहुत ईजिली सीख सकते हैं, बोल सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है। इतना काफ़ी आज के लिए है, इसकी प्रैक्टिस करिएगा।
खूब प्रैक्टिस करिएगा, जैसे आप लोग पहले करते हैं आज तक का, स्टोरी बनाने का प्रयास करिएगा, स्टोरी खूब बनाइए। आज भी मेरे पास कम से कम 60 टू 65 स्टोरीज जो आज मैंने अकेले चेक नहीं कर पाया, मेरे स्टाफ ने मेरा साथ दिया, हमने स्टोरीज को चेक किया है। वैसे ही आप लोग भी अपना प्रयास करिए, जो लोग स्टोरीज नहीं बना रहे हैं स्टोरीज बनाइए, बना के मुझे व्हाट्सएप पे सेंड करिए, उसको मैं चेकआउट करके आपको उसकी कमियां जो होंगी उनको बताऊंगा, ताकि भविष्य में, फ्यूचर में आप उन कमियों को दोबारा दोहराए ना। इतना काफ़ी है। आप लोगों से मुलाकात होगी कल रात को 9 बजे एक इसके chapter सेकंड पार्ट की स्टार्टिंग और एक नई स्टोरी के साथ, जिसमें हम लोग इस chapter का इस्तेमाल करेंगे और जो कल chapter पढ़ेंगे उसको भी इस्तेमाल करने की कोशिश पूरी पूरी करेंगे। इतना काफ़ी है। अपने घरों में सुरक्षित रहिए, अपना अपनी फैमिली का ख्याल ख्याल रखिए, खुश रहिए और इस प्रैक्टिस स्पोकन की करते रहिए। एक अच्छा मौका है घर बैठे इंग्लिश सीखने का। धन्यवाद। Thank you so much from my side. Nice to meet you guys. Good night. नमस्कार। जय हिंद।